नमस्कार दोस्तों अगर आप Samsung का phone यूज करते हैं और उसमें जो आपका keyboard है उस पे कोई भी typing वगएरा करने से आपके में sound आता है आप यहाँ पे देख सकते हैं हम अगर कुछ भी type करते हैं for example ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है sound आ रहा है ठीक है यहाँ हम बैक कर रहा है कट कर रहा है तब भी यहाँ पे sound आ रहा है आपको सुनाई पढ़ रहा होगा ठीक है तो आप इसको कैसे हटा सकते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको चले जाना है अपने phone की settings म और जब आप अपने phone की settings में जाएंगे तो आपको इस type का interface मिलेगा यहाँ पे आपको सबसे उपर साइड हलका एक option दिख जाएगा sounds and vibration का आप इस पे करिए click जैसे ही आप इस पे click करेंगे तो आपको इस type का interface यहाँ पे मिलेगा आपको simply यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की और scroll कर लेना है और नीचे की और scroll करने पर आपको एक option दिखेगा system sound का आप इस पे click करिए जब आप system sound पे click करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे options दिखेंगे आपको सबसे नीचे एक option दिखेगा samsung keyboard का आप यहाँ पे देख सकते यह enable है आपको simply click करके इसको off कर देन है और off करने के बाद आप जब भी keyboard में अपने type करेंगे या फिर back करेंगे कुछ भी करेंगे तो आपको sound वो जो सुनाई पड़ता था वो नहीं सुनाई पड़ेगा हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं यह आप देख सकते हैं हम यहाँ पे कुछ भी अगर type कर रहा है तो हो जब कुछ पर देख सकते हैं हम यहाँ लो गला है यहाँ अगर रहाँ.